Hey guys welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys कैसा लग रहा है आपको ये मेकअप लुक? I hope आपको पसंद आ रहा होगा। तो ये मैं मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ आपके साथ Ganesh Chaturthi के लिए। आप भी मेरे साथ रेडी हो जाइए इस Ganesh Chaturthi पे, गणेश जी को लाने के लिए या गणेश जी को बिठाने के लिए। तो चलिए यहाँ पर मैंने बेल्ट लगा लिया, अपने बालों को सिक्योर कर लिया है बेल्ट से। उसके बाद मैंने अप्लाई किया है टोनर अपने फेस पे, ताकि मेरे जो ओपन पोर्स है वो मिनिमाइज़ हो जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर कलर लेंस अप्लाई की है। उसके बाद मैं प्राइमर के लिए स्विस ब्यूटी का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। ये प्राइमर oil free primer है और मेरी स्किन ऑयली है, इसी वजह से मैं ये oil free primer use कर रही हूँ ताकि मेरी स्किन ज़्यादा ऑयल क्रीज ना करे। और सबसे पहला स्टेप प्राइमर ही होता है, प्राइमर लगाना नहीं भूलना चाहिए। उसके बाद मैं पैक का फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ। पैक का फाउंडेशन मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है गाइज, जैसे मैक का ड्यूब ही है ये। और ये जो फाउंडेशन है ना, सच में पैसा वसूल फाउंडेशन है। अंडर थाउजेंड रुपीज़ आता है और बहुत ही अच्छा वर्क करता है। जैसे मैक वगैरह का फाउंडेशन है ना, इतना ज़्यादा महंगा आता है, बट ये मैक का ड्यू भी समझ लो बहुत ही अच्छे से वर्क करता है और बहुत ही अच्छे से फ्लॉलेस लुक देता है आपको। और मैक का फाउंडेशन तो बेस्ट है ही, उसके लिए मैं बुरा नहीं बोल रही हूँ, बट पैक का फाउंडेशन मैक के जैसा ही, मतलब थोड़ा थोड़ा उसके पास में ही वर्क करता है और बहुत ही अच्छे से फ्लॉलेस लुक भी देता है। और मेन बात तो ये है कि अंडर थाउजेंड है, इसी वजह से आप ले सकते हो। और पैक आ, कोई पीएससी भी बोलता है इसे, कोई पैक भी बोलता है, तो आप डेफिनेटली इनके प्रोडक्ट ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छे होते हैं। बस यहाँ पर नेक पे भी लगा लूँगी ताकि मेरा फेस और नेक सेम दिखे। यहाँ पर मैं स्विस ब्यूटी का ही कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ अपने लीड पे और अंडर आइज पे। एक्चुअली मेरे जितने ज़्यादा डार्क सर्कल्स नहीं है, अगर आपके डार्क सर्कल्स है ना तो आपको कलर करेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। कलर करेक्टर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अगर आपके डार्क सर्कल है तो, नहीं तो फिर वो जगह ग्रे दिखने लगती है और आपका फेस थोड़ा वाइट दिखने लगता है, मतलब अच्छा दिखने लगता है, और वही जगह ब्लैक दिखने लगती है थोड़ी देर के बाद। और यहाँ पर बस ब्लेंड हो जाने के बाद अच्छे से ब्लेंड करना है। मेकअप में ब्लेंडिंग ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छे से ब्लेंड कर लोगे ना आप, उसके बाद आपको आ, सेट करना है इसे। और इसी कंसीलर से ही मैं हाईलाइट भी करूँगी, जैसे कि ब्रिज ऑफ the nose पे, चिक्स पे और चीन पे और फोरहेड पे। तो इस जगह पे मैं हाईलाइट कर लूँगी और ज़्यादा कंसीलर अप्लाई नहीं कर रही हूँ मैं, आप देख ही रहे हो। एकदम ज़्यादा भर भर के कंसीलर अगर आप अप्लाई करते हो ना, फिर वो कंसीलर क्रीज करने लगता है और अच्छा नहीं दिखता है, आपका मेकअप फ्लॉलेस नहीं दिखता है। तो इसी वजह से ज़्यादा कंसीलर अप्लाई मत करिए, बस जितने आपको ज़रूरत है उतना ही कंसीलर अप्लाई करिए। बहुत लोगों को मैंने देखा है भर भर के कंसीलर अप्लाई करते हैं, तो वैसा नहीं करना चाहिए, तब भी आपका मेकअप फ्लॉलेस दिखेगा। बस यहाँ पर मैं अच्छे से आप अपना जो कंसीलर लगाया है मैंने, वो ब्लेंड कर लूँगी। सेट करना है, सेट करने से पहले मैं आईब्रो फिल कर लूँगी अपने। और आईब्रो फिल करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर Wet n Wild का पैलेट। इसमें एक वैक्स आता है, दो शेड आते हैं जो आईब्रो शेड है। इसमें से मैं डार्क ब्राउन शेड यूज़ कर रही हूँ अपने आईब्रोज़ को फिल करने के लिए और देखो कितने नेचुरल लग रहा है। यहाँ पर मैं Sugar का banana powder यूज़ कर रही हूँ अपने मेकअप को सेट करने के लिए। इससे मेकअप बहुत ही अच्छे से सेट होता है और ये पाउडर मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। बस यहाँ पर इस पाउडर से मैं अपने मेकअप को, पूरे मेकअप को सेट कर लूँगी। अगर आपकी ऑयली स्किन है ना तो आपको सेट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है मेकअप को। तो इसी वजह से कोई भी पाउडर से, लूज़ पाउडर हो या कोई कॉम्पैक्ट पाउडर हो, उससे आप सेट कर लीजिए मेकअप को। यहाँ पर मैं ये हिलारी रोडा का आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ। उसमें से मैंने ग्रीन कलर लिया है और ये भी आई शेडो पैलेट इतना अफोर्डेबल है गाइस, आप अमेज़न पे चेक कर लेना, बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है और बहुत ही अच्छा वर्क करता है। तो यहाँ से मैंने पिक किया है ये वाला, इसमें दो शेड आते हैं, तो ये पता नहीं ज़ीरो टू है या ज़ीरो वन है, ज़ीरो टू होगा शायद, एक ज़ीरो वन भी आता है, उसमें सारे न्यूड्स आते हैं। तो ये जो है इसमें से मैंने पहले ग्रीन कलर पिक किया जो डार्क ग्रीन कलर है, फिर ये पैरेट ग्रीन कलर पिक किया, ये भी अप्लाई किया और अच्छे से उसी जगह पे ब्लेंड कर लिया और वहाँ पर ही मैंने साइड में फिर गोल्डन कलर अप्लाई किया और वो भी उसी जगह पे ब्लेंड कर लिया। उसके बाद मैं ये क्लीन ब्रश लूँगी और अच्छे से सारी चीज़ों को ब्लेंड करूँगी, आप देखना आगे। और अच्छे से ब्लेंड करने के बाद ही आपका आई शेडो जो है उभर के दिखेगा, बिल्कुल पैची पैची नहीं दिखेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जहाँ पर कलर थोड़ा सा कम लग रहा था वहाँ पर मैंने अप्लाई कर लिया और इस क्लीन ब्रश से मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। बहुत ही अच्छे से आपको ब्लेंड करना है, अच्छे से ब्लेंडिंग के लिए टाइम देना है। और अभी देखो आप कितने अच्छे से मेरा आई शेडो लग गया है और कितने अच्छे से ब्लेंड लग रहा है मेरा आई शेडो। तो यहाँ पर मैंने जो भी फॉल आउट हुआ था वो मैंने निकाल दिया और अभी मैं अप्लाई करूँगी जेल आईलाइनर। उसके लिए मैं यूज़ कर रही म्यूज़िक फ्लावर का जेल आईलाइनर। तो ये जो है बहुत ही अफोर्डेबल में आता है, बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल जेल आईलाइनर है। और इसमें दो शेड आता है, एक ब्राउन शेड आता है, एक ब्लैक शेड आता है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। और बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग भी है गाइज, इससे आप आईब्रोज भी फिल कर सकते हो ब्राउन शेड से, उसके बाद एज अ लाइनर भी यूज़ कर सकते हो, एज अ काजल भी यूज़ कर सकते हो। आगे आप देखना, इसे ही मैंने एज अ काजल भी यूज़ किया है और बहुत ही अच्छा लुक आता है इसकी वजह से। मतलब अगर आप बिगनर हो ना तो बिगिनर के पास तो ये किट होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है गाइज, डेढ़ सौ दो सौ में आ जाएगा, मतलब उससे भी कम में आ जाएगा। तो आप डेफिनेटली ले लेना और ट्राई करके देखना, मुझे याद करोगे। यहाँ पर मैं फॉल्सीज लगा रही हूँ, एक बार फॉल्सीज अप्लाई कर लूँ तो लुक देखना कितना चेंज हो जाएगा, बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है। अब देखो फॉल्सीज लगाने के बाद ना आपकी आँखें बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी लगती है और बहुत ही सुंदर लगती है। तो यहाँ पर मैंने फॉल्सीज अप्लाई कर ली है। यहाँ पर मैं अपने चिक्स को कॉन्टोर कर रही हूँ क्योंकि मेरे थोड़े चबी चिक्स है। इसी वजह से आप अगर स्लिम फेस के हो ना तो आपको कॉन्टर करने की ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी आप कॉन्टर करने के बाद देखना डिफरेंस कितना ज़्यादा पता चलता है। कॉन्टोर करने के बाद और कॉन्टोर ना करने के बाद, क्योंकि हम लोग जब मेकअप करते हैं ना तो हमारे जो फीचर्स है वो बहुत ज़्यादा फ्लैट हो जाते हैं तो उसी को उभारने के लिए हमें कॉन्टोर करना पड़ता है। तो देखो कॉन्टोर करने के बाद कितना अच्छा लग रहा है अब। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ ये मोल्टन गोल्ड मेबलिन का क्या बोलते हैं, हाइलाइटर। तो ये हाइलाइटर अपने पूरे हाईलाइट पॉइंट्स पे लगा लूँगी, जैसे कि अपने चिक्स पे मतलब ये जो बोन होती है चिक्स की उस पर उसके बाद फोरहेड पे, उसके बाद नोज़ पे मतलब ब्रिज ऑफ़ the nose पे और चिन पे भी लगा लिया था मैंने। उसके बाद ब्लश अप्लाई कर दी हूँ, ये वाला पीच ब्लश है। हाँ, ये मेरा डोबेरा का ब्लश है। हाँ डोबेरा का। तो ये ब्लश मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है गाइस। जो भी मैंने प्रोडक्ट इसमें यूज़ किया है ना, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरे फेवरेट प्रोडक्ट्स है तो इसी वजह से मैंने इसमें यूज़ किया है वो प्रोडक्ट सारे। और यहाँ पर मैं मस्कारा यूज़ कर रही हूँ तो ये मेबलिन का colossal mascara है। क्योंकि हम लोगों ने फॉल्सीज अप्लाई की है ऊपर तो नीचे भी थोड़ा सा फॉल्सीज जैसा लुक आना चाहिए तो इसी वजह से ये भी जो लैशेस है अच्छे दिखने चाहिए तो मैंने नीचे मस्कारा अप्लाई कर लिया। और उसके बाद और अभी देखो इंस्टेंट चेंज हो गया है लुक। अभी मैं यूज़ करने वाली हूँ शुगर की जो क्रेयॉन लिपस्टिक होती है वो यूज़ करने वाली हूँ। इसमें मैं शेड यूज़ करने वाली हूँ रेड, बहुत ही सुंदर वाला शेड है ये। और बस इसे अप्लाई कर लूँगी और लॉन्ग लास्टिंग भी है, बहुत सुंदर है एक स्ट्रोक में मतलब जल्दी से अप्लाई हो जाता है, बहुत ज़्यादा कलर पॉपअप लगता है ये। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है ये वाला कलर। यहाँ पर मैंने चूड़ियाँ पहन ली है, उसके बाद अभी ज्वेलरी पहन रही हूँ सारी, ये रियल ज्वेलरी है मेरी। और मैंने यहाँ पर पफ डाला है, थोड़े से फ्लिक्स निकाले हैं आगे से और बन बना लिया है। उसके बाद एक छोटा सा वो नहीं मिलता है आर्टिफिशियल वाला फ्लावर वाला, वो लगा दिया है you pin से सिक्योर कर दिया है। और यहाँ पर बस ज्वेलरी पहनना हो जाने के बाद मेरा फाइनल लुक आप देखना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको। और इस तरह से आप मेरे साथ रेडी हो सकते हो। ये इस Ganesh Chaturthi पे गणपति बप्पा को लाने जा सकते हो, गणपति बप्पा को बैठाने के टाइम पे आप इस तरह का मेकअप कर सकते हो। ये मैंने नेल्स पे अपना नेल पॉलिश भी अप्लाई कर लिया है और ये है गाइस मेरा फाइनल लुक। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और आप चाहो तो मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक और इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लेना। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye, take care and love you.